हेलो फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक है grid. Grid को हम anti scatter grid भी कहते हैं और हमारे पास में जो ये grid है, grid का इन्वेंशन किया था डॉक्टर गैस्टोवकी ने। किसने किया था? डॉक्टर गैस्टोवकी ने 1913 में, 1913 में इसका इन्वेंशन हुआ था और ये हमारे पास में स्टेशनरी grid थी। उसके बाद में 1920 में, कब? 1920 में डॉक्टर हॉलिस पोर्टर ने, किसने? डॉक्टर हॉलिस पोर्टर ने इन्वेंशन किया था लाइनिंग grid का। किसका? लाइनिंग grid का, जो हमारे पास में मूविंग grid भी यूज हुई है, एज अ मूविंग grid भी ये हमारे पास में यूज हुई है। मतलब कि जब एक्सपोजर के जब एक्सपोजर करते हैं तो एक्सपोजर के टाइम पे ये मूव करती है, तो ये लाइनिंग grid यहाँ पे यूज की गई। तो हमारे पास में जो ये grid है, grid हमारे पास में एक ऐसा डिवाइस होता है जो हमारे क्या करता है, स्कैटर रेडिएशन को रिमूव करता है। क्या करता है? स्कैटर रेडिएशन को रिमूव करता है। अब ये स्कैटर रेडिएशन कहां से रिमूव कर रहा है? जब हम किसी पेशेंट का xray करते हैं, जैसे कि हमने किसी पेशेंट का xray किया, ये हमारे पास में कोई पेशेंट है, ठीक है ना, इस पेशेंट का हमने xray किया तो इसके अंदर से हमारी कुछ प्राइमरी रेडिएशन पेनिट्रेट होके इमेज का फॉर्मेशन करेगी, कुछ रेडिएशन इसके अंदर पे एब्जॉर्ब हो जाएगी और कुछ रेडिएशन हमारे पास में क्या होगी, इसका स्कैटर्ड हो जाएगी। तो ये जो स्कैटर रेडिएशन होती है, ये ऐसी रेडिएशन होती है कि ये इमेज पे पहुंचती है, मतलब कि इमेज रिसेप्टर पे ये पहुंचती है और ये हमारा क्या करती है, इमेज पे फॉग क्रिएट करती है। क्या करती है? इमेज पे फॉग क्रिएट करती है। जब ये इमेज पे फॉग करती है, क्रिएट करती है, तो वहां पे हमारा जो इमेज का कॉन्ट्रास्ट होता है, क्या होता है, जो हमारा इमेज का कॉन्ट्रास्ट होता है, उस कंट्रास्ट के अंदर पे उसकी क्वालिटी जो होती है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। अब अगर हमारे पास में इस स्कैटर रेडिएशन के साथ हम xray करेंगे तो हमारी xray की जो क्वालिटी होगी वो अच्छी नहीं आएगी। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस स्कैटर रेडिएशन को हटाना पड़ेगा और इस स्कैटर रेडिएशन को हटाने के लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं grid को। किसको यूज करते हैं? Grid को यूज करते हैं। अगर हम बात करें हमारी जो एक grid है, grid बनी कह की होती है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये हमारे पास में पैरेलल लेड और टेंटलम की स्ट्रिप्स होती है, लेड की और टेंटलम स्ट्रिप्स होती है ये हमारे पास में, जो कि हमारे पास में स्कैटर रेडिएशन को एब्जॉर्ब करने का काम करती है। ठीक है, तो हम यहाँ पे देख लेते हैं इसके कंस्ट्रक्शन के, हमारी जो grid होती है वो grid बनी कैसी होती है। तो कंस्ट्रक्शन के अंदर पे हम देखते हैं तो फर्स्ट थिंग is that कि हमारी इसके अंदर पे स्ट्रिप्स लगी हुई है। क्या लगी हुई है? स्ट्रिप्स लगी हुई है। ठीक है, अब ये जो स्ट्रिप हमारे पास में है ये दो तरीके की है। एक हमारे पास में ये लेड है, ठीक है। लेड के एटॉमिक नंबर के बारे में आप सबको पता है कितना होता है इसका एटॉमिक नंबर, इसका एटॉमिक नंबर होता है 82। उसके बाद में दूसरा मटेरियल है हमारे पास में टेंटेलम। क्या है? टेंटेलम। और टेंटेलम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना होता है बताओ भाई, कितना होता है? 73। ठीक है, तो ये हमारे पास में हाई एटॉमिक नंबर के मटेरियल्स होते हैं जो हमारी रेडिएशन को अच्छे से क्या कर सकते हैं, एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो इनकी स्ट्रिप्स यहाँ पे यूज करी जाती है, या तो लेड की स्ट्रिप हम यूज कर सकते हैं या टेंटेलम की स्ट्रिप्स हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। उसके बाद में जो ये स्ट्रिप्स हमारे पास में है, ये स्ट्रिप्स सेपरेट की गई होती है। क्या करी गई होती है? सेपरेट की गई होती है ऐसे मटेरियल से जिनका एटॉमिक नंबर बहुत कम हो। क्या हो? जिनका एटॉमिक नंबर बहुत कम हो, उनको हम एक्सरे ट्रांसपेरेंट स्पेसर्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? X-ray transparent spacers. वो ऐसे मटेरियल्स होते हैं जिनके अंदर पे हमारा अटेन्यूएशन बहुत कम होता है। क्या होता है? अटेन्यूएशन बहुत कम। मैं ऐसा नहीं कहूंगा बिल्कुल नहीं होता है, होता है लेकिन बहुत कम होता है। और ऐसे मटेरियल्स हमारे पास में कौन से होते हैं जिसका हम स्पेसर्स यहाँ पे क्या करते हैं, यूज करते हैं। कौन कौन से स्पेसर्स हमारे पास में हम यहाँ यूज कर सकते हैं? एक तो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं एल्यूमिनियम। क्या यूज कर सकते हैं? हाँ, एल्यूमिनियम हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। कार्डबोर्ड हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पे फाइबर यूज कर सकते हैं और बहुत सारी जगह पे लिखा होता है कि हम यहाँ पे वुड को भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि इनका जो हमारे पास में एटॉमिक नंबर होता है वो एटॉमिक नंबर बहुत कम होता है। क्लियर हो गई बात? देखो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि ये जो हमारे पास में है, ये हमारे पास में यहां से यहां तक लेड भी हो सकता है या टेंटेलम भी हो सकता है, ठीक है, ये आप याद रखें। उसके बाद में ये जो आपको दिखाई दे रहा है that space, ये स्पेस हमारे पास में स्पेसर्स है। ये क्या है? स्पेसर्स, मतलब कि ये गैप है और यहाँ पे हमने लो एटॉमिक नंबर का मटेरियल लगाया हुआ है जिससे हम अपने स्ट्रिप्स को क्या कर सके, अरेंज करके रख सके। क्या करके रख सके? अरेंज करके रख सके। क्योंकि अगर आपने स्ट्रिप्स को रख दिया तो आप उसको अरेंज कैसे करोगे, वे तो स्ट्रिप्स हमारी खराब हो जाएगी, गिर जाएगी। तो हमें क्या करना है, इसको अरेंज भी करके रखना है, ठीक है। या तो आप इन दोनों के बीच में इसको लगाते हो या फिर आप इसको क्या करते हो, ऊपर का इसका यहाँ पे कवर लगा देते हो। ये एल्यूमिनियम का इधर पे ऐसे करके आप इसका दोनों साइड पे क्या कर सकते हो, कवर कर सकते हो, कवर लगा सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत आती है कि अगर आप एल्यूमिनियम को यूज करते हो तो एल्यूमिनियम आपके पास में एक ऐसा मटेरियल है जो एज कंपैरिजन टू कार्डबोर्ड या ऑर्गेनिक कंपाउंड के क्या करेगा, रेडिएशन को ज्यादा एब्जॉर्ब करेगा। क्या करेगा? रेडिएशन को ज्यादा एब्जॉर्ब करेगा। तो उस टाइम पे यहां पे जब हम एज अ स्पेसर्स एल्यूमिनियम को यूज कर रहे होंगे तो हमारे पास में क्या होगा, हमें अपना एक्सपोजर जो फैक्टर होगा, क्या होगा, एक्सपोजर जो फैक्टर होगा उस फैक्टर को हमें इंक्रीज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? इंक्रीज करना पड़ेगा। और अगर हम एक्सपोजर फैक्टर को इंक्रीज करते हैं तो इसकी वजह से हमारे पास में हमारा जो पेशेंट की जो डोज होती है वो पेशेंट की डोज भी हमारी इंक्रीज होती है। मतलब कि पेशेंट की जो एक्सरे रेडिएशन डोज होगी वो भी इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है, तो ये एक हमारे पास में इसका डिसएडवांटेज भी होता है कि अगर हम aluminium as a spacers use करते हैं तो हमारे पास में हमें जो नॉर्मल हम grid का फैक्टर तो एक तो बढ़ा के ही देते हैं, लेकिन अगर उसमें एल्यूमिनियम भी लगा है तो हमें और बढ़ाना पड़ेगा, उसकी वजह से हमारे पेशेंट की डोज भी क्या होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। क्या होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। उसके बाद अगर हम बात करें कि हमारे पास में हमारी जो स्ट्रिप्स होती है, हमारी जो स्ट्रिप्स होती है, ये स्ट्रिप्स हमारी 0.3 mm के टू 0.5 mm की होती है। कितनी हो सकती है? 0.3 mm टू 0.5 mm की इसकी क्या हो सकती है, थिकनेस हो सकती है। ठीक है, ये आपको याद रखना है कि हमारे पास में अगर हम grid के अंदर पे हम क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं हमारी स्ट्रिप्स, तो उसकी थिकनेस कितनी हो सकती है, zero point zero point three M M to zero point five M M. ठीक है, उसके बाद में अगर हम बात करें कि हमारा जो स्पेसर्स होंगे, इस स्पेसर्स के बीच का जो डिस्टेंस होगा, इसके बीच के बीच का जो डिस्टेंस होगा, ये डिस्टेंस कितना हो सकता है, 0.5 mm टू 1 mm तक का हो सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारे पास में यहाँ पे डिस्टेंस आ जाएगा। सिंपल थिंग है कि हमारे पास में क्या होगी, जो हमारी लेड स्ट्रिप्स होगी वो लेड स्ट्रिप्स हमारी सेपरेटेड की गई है स्पेसर से, और ये हमारे पास में कितनी मल्टीपल स्ट्रिप स्ट्रिप्स हमारी इसके अंदर पे हो सकती है, वो कितनी होगी अभी हम उसकी कैलकुलेशन भी यहाँ पे करके दिखाएंगे। ठीक है, तो ये क्या काम करेगी, हमारी जितनी भी स्कैटर रेडिएशन होगी उस स्कैटर रेडिएशन को यहाँ पे क्या कर लेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी, और जो हमारे पास में हमारी प्राइमरी वाली जो बीम होगी, प्राइमरी रेडिएशन को ये जाने देगी फॉर इमेज फॉर्मेशन। ठीक है, तो ये बात यहाँ पे सबसे पहले आती है। उसके बाद में क्या होता है कि हमारी कुछ जो रेडिएशन होती है, क्या होती है, कुछ जो स्कैटर रेडिएशन होती है, ये पूरी तरीके से स्कैटर रेडिएशन को यहाँ पे एब्जॉर्ब नहीं करती है। क्या नहीं करती है, पूरी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। तो ये हो गई हमारी प्राइमरी रेडिएशन, ठीक है, और ये हो गई हमारे पास में हमारी स्कैटर्ड रेडिएशन। क्या हो गई, स्कैटर्ड रेडिएशन। ठीक है, तो हमें यहाँ पे क्या करना है, अगर हम इसकी कैलकुलेशन की यहाँ पे बात करें तो इसकी कैलकुलेशन की बात हम यहाँ पे कर लेते हैं।
तो अगर हम देखें कि हमारे पास में क्या होता है कि ये जो हमारे पास में हमारी grid होती है ये कंप्लीटली हमारी स्कैटर रेडिएशन को एब्जॉर्ब नहीं करती है, तो हमारा सिंपल थिंक आता है प्राइमरी रेडिएशन का जो ट्रांसमिशन होता है अपॉन हमारी जो सेकेंडरी रेडिएशन का ट्रांसमिशन होता है, ये कैलकुलेशन हमारे पास में सेलेक्टिविटी कहलाती है। क्या कहलाती है? सेलेक्टिविटी कहलाती है। मतलब कि हमारे पास में ये जो grid है, ये grid हमारे पास में पूरी तरीके से हमारी स्कैटर रेडिएशन को जो है क्या नहीं कर पाती है, एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। तो ये भी हमारी इमेज तक पहुंचती है और प्राइमरी रेडिएशन तो हमारी जाएगी, तो वो क्या होगा, ये हमारा जो है इसको अगर हम देखते हैं इसकी कैलकुलेशन को हम क्या कहते हैं, सिलेक्टिविटी कहते हैं। क्या कहते हैं? सिलेक्टिविटी कहते हैं। उसके बाद में हमारे पास में क्या होता है कि इन स्ट्रिप्स की वजह से जो ये स्ट्रिप्स हमारी लगी हुई है, इन स्ट्रिप्स के ऊपर पे हमारी जो प्राइमरी रेडिएशन है, हमारी जो प्राइमरी रेडिएशन है जो कि इमेज का फॉर्मेशन करेगी, क्या करेगी, इमेज का फॉर्मेशन करेगी। ये वाली इमेज भी हमारी इसके अंदर पे क्या हो जाती है, ये वाली रेडिएशन भी हमारे इसके अंदर पे क्या होगी, एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो ये अगर इसके अंदर पे एब्जॉर्ब होगी तो उस रेडिएशन को, जब जितनी रेडिएशन हमारी प्राइमरी रेडिएशन इसके अंदर पे grid के अंदर पे एब्जॉर्ब होगी, उस रेडिएशन को यहाँ पे कहा जाएगा कट ऑफ। क्या कहा जाएगा? कट ऑफ इसको बोला जाएगा। ठीक है, सिंपल थिंग है कि अगर हमारे पास में दोनों रेडिएशंस का देखने को हमें मिल रहा है दैट इज अ सेलेक्टिविटी, और अगर हमारे पास में प्राइमरी रेडिएशन यहाँ पे इसके अंदर पे एब्जॉर्ब होती है तो वो जो एब्जॉर्ब प्राइमरी रेडिएशन है उसको यहाँ पे बोला जाएगा कट ऑफ। ठीक है, तो ये हमारे पास में इस तरीके से होता है। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं हमारे पास में grid ratio पे। किस पे? Grid ratio पे। अब यहाँ पे grid ratio क्या है, सिंपल थिंग है। हमने यहाँ पे बात करी है कि हमारी जो grid है ये grid हमारे पास में इसकी कोई हाइट भी होगी, क्या होगी, इसकी कोई हाइट भी होगी, और इसका हमारे पास में इन दोनों के बीच में हमने डिस्टेंस भी पढ़ा है, इन दोनों के बीच में हमने डिस्टेंस भी पढ़ा है, और हमने पढ़ा है यहाँ पे हमारी जो grid की थिकनेस है, तो इसको हम स्मॉल डी से लिख देते हैं। मतलब कि ये जो एच हमारे पास में है, H is a height of, H is a height of strips, ठीक है, ये क्या होगी, स्ट्रिप्स की हाइट होगी। उसके बाद में जो कैपिटल डी हमारे पास में है that is a distance between, that is a distance between strips, ठीक है। उसके बाद में जो स्मॉल डी हमारे पास में होगा, small D is a thickness of थिकनेस ऑफ स्ट्रिप्स, ठीक है। तो ये हमारे पास में तीन चीजें हमें यहाँ पे मिल गई। अब हम इसका अगर grid ratio हमें यहाँ पे निकालना है तो grid ratio क्या कहता है, the ratio between the height of the lead strip and the distance between them. तो अगर हमें grid ratio निकालना है, क्या करना है, अगर हमें grid ratio निकालना है तो grid ratio को निकालने के लिए हमारे पास में एक फॉर्मूला होता है और वो फॉर्मूला हमारे पास में होता है एच अपॉन डी। क्या होता है, एच अपॉन डी। तो एच हमारे पास में यहाँ पे इसकी हाइट हो जाएगी और डी हमारे पास में जो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, दो स्ट्रिप्स के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो हमारे पास में क्या आ जाएगा, grid ratio आ जाएगा। मान लीजिए कि हमारे पास में हमारी जो एच है वो एच है थ्री एम एम, कितना है थ्री एम एम, और जो इनके बीच का डिस्टेंस है वो डिस्टेंस है 0.5 एम एम, कितना है 0.5 एम एम। तो अगर हम इसकी कैलकुलेशन यहाँ पे रख दें तो 3 एम एम हमारे पास में हमारी हाइट हो गई और 0.5 एम एम हमारे पास में यहाँ पे इन दोनों के बीच का डिस्टेंस हो गया। तो इसकी अगर हम कैलकुलेशन करते हैं यहाँ पे हमारे पास 6 आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे रेशियो की बात करते हैं इसका होगा सिक्स रेशियो वन, कितना होगा सिक्स रेशियो वन। और हमारा जो नॉर्मल हमारी grid का रेशियो होता है वो होता है four ratio one to sixteen ratio one तक का। कितना होता है four ratio one to sixteen ratio one का, ठीक है। लेकिन ये हमारे पास में वेरी करता है हमारे टेक्निक फैक्टर से। क्या होता है, अगर हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं फैक्टर हमारे पास में 70 केवीपी टू 90 केवीपी अगर हम यूज कर रहे हैं तो उसके अंदर पे हमारा जो रेशियो grid का यूज किया जाएगा कितना यूज किया जाएगा, एट रेशियो वन। कितना यूज किया जाएगा, एट रेशियो वन। अगर हमारे पास में हमारा जो फैक्टर है वो 90 केवीपी से ज्यादा है तो यहाँ पे जो रेशियो यूज किया जाएगा वो रेशियो हमारा ट्वेल्व रेशियो वन होगा। कितना होगा, ट्वेल्व रेशियो वन होगा। तो इस तरीके से हम अपने रेशियो को कैलकुलेट कर सकते हैं और इस तरीके से हम अपने grid के रेशियो को यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास में आता है grid frequency. क्या आता है, grid frequency. तो अगर grid frequency की बात हम यहाँ पे करें तो grid frequency हमारे पास में होती है the number of grid line per inch and centimetre. क्या होती है, the number of grid line per inch and centimetre. तो हमारे पास में क्या होता है, हम इसको भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमारे पास में हमारी जो लाइंस होती है वो इंच में और सेंटीमीटर में कितनी परसेंट होगी, एक grid के अंदर पे इंच में और सेंटीमीटर में कितनी परसेंट होगी। इसको भी कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास में एक फॉर्मूला होता है और ये जो फॉर्मूला हमारे पास में होता है ये होता है grid line Grid line is equal to two twenty five point four upon D plus D, ठीक है ना। मतलब ये हमारे पास में होता है एक फॉर्मूला 25.4 अपॉन डी प्लस डी, मतलब कि ये डी हमारे पास में डिस्टेंस आ गया ये दोनों के बीच का, और स्मॉल डी हमारे पास में यहाँ पे थिकनेस आ गई हमारी grid की। और ये हमारे पास में कैसे यूज की जाती है, किस तरीके से यूज की जाती है, कितनी grid हमारे पास में प्रेजेंट होती है, तो ये कॉमनली यूज होती है हमारे पास में लाइंस जो स्ट्रिप्स यूज की जाती है, मोस्ट कॉमन जो यहाँ पे यूज की जाती है वो की जाती है 60 टू 96 लाइंस पर इंच, पर इंच, ठीक है। अगर हम बात करते हैं हमारे पास में सेंटीमीटर में, तो ये सेंटीमीटर में आती है 25 टू 78 लाइन पर सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है अपने क्या कर सकते हैं, अपने grid frequency को यहाँ पे काउंट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हम इस तरीके से अपने grid frequency को यहाँ पे काउंट कर लेंगे। तो ये हमारे पास में हो गया हमारा पूरा टॉपिक जिसके अंदर पे हमने बात करी है हमारी grid की, grid के बाद में grid ratio की कि grid ratio को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much, please subscribe my channel.